आज अन्बॉक्सिंग करने जा रहें एक न्यू प्रोडक्ट की जो मंगा है एमेजान से आईए देखते हैं क्या है इसमें यह मंगवाए हैं स्टील के कंटेनर्स इस तरह की पैकिंग में आया हैं बहुत ही अच्छी पैकिंग है से स्क्रेश नहीं पढ़ते कि इस पीयुक्त है देखिए एक बार पैकिंग में है इसकी क्वाइटिवाइस आप इंजिनिरिंग से रिखते है इसके धकन में अलग से लगी हुई है कमर को इसकी बहुत जादा अच्छी है कंटेनर के अंदर कंटेनर है दो कंटेनर है बहुत टाइम पहले मंगवायत है एक लिए इसके अन्वक्सिंग नहीं जरबायत है तो मुझे इसका रेट का याद नहीं आ रहा है इसका बिल होगा बीच में ड़कन अलग से उसको यह के इस तरह का इसका धकन आहे जिससे आपको पड़ा लग सकता है कि पैच में क्या है क्या प्लास्टीक क्रास्टीक language देखिए प्लास्टीक दखिफुर में प्लास्टेट लगी उई कि मैं प्रहे ट्रांस penneds gоне किया मेरा मीन पर च्रबस था देखिए सब कितने कंटेनर रहें इसमें आज को सब क्या रहे हैं कि स्टील के कंटेनर यूज करने चाहिए तो देखिए अलग-अलग साइज से हैं हर डब्बे की अलग पैकिंग की गई है थाकि इसे स्क्रैश ना पड़े डब्बे के अंदर डबाए आइधिंग कंटेनर के अंदर कंटेनर आए सबके ग्लास वाले देखो डखका न देखने में इस दिखने में कितने सुंदर लग रहे हैं देखिए त्रांस्पेरेंट जु प्लास्टिक शीट के लिखे और अन्दर से भी इसकी कौउलिटी रेखो बहुत अच्छी है सएक कोई खुला अभा है ं कि विट कैप वक्ते था था जिन चीजों को मैस्चर लग जाता है और इन में टाइट भी बहुत अच्छे है एर नहीं जाएगे इसके अंदर नमी नहीं आईगी कोई भी चीज अगर आप इसमें डालोगे तो इसका बिल यह है यह इसका बिल है यह डाइनोरा के हैं आप देख रहे हो देनोर के हैं स्टेनलेस स्टील कैनिस्टर और इनकी कोस्ट है 690 के पड़े हैं इस सारे 690 के तो इसकी कोस्ट है 690 जो अब आमेजोन से परचेस किया है मैं आपका लिंक भी नीचे शेयर करूंगी इसके लिए थोड़े टाइम पहले मैंने इसको मंगवाया था काफी टाइम बात खोल रही हूं पर हो सक्टाइस के रेट और कम हो गया हूं पर क्वालिटी वाइस बहुत अच्छा है थेंक अबमेड़ के लेख है मेड़य देगी टाइस का लेकी